हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PROFIT STUDY में। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं रेलवे अप्रेंटिसशिप 2022 के अंतर्गत आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग यहाँ पे मेरिट लिस्ट पब्लिक किया गया है। वीडियो के आगे हम देखेंगे कि फाइनली ये जो मेरिट लिस्ट है किस डिवीजन किस डिपार्टमेंट की तरफ से रिलीज किया गया है और टोटल कितने कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया गया है और कितना सीट अभी बचा है, कितना टाइम्स कैंडिडेट यहाँ पे आए हैं, कट ऑफ वगैरह क्या देखने को मिल रहा है और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आपको किस डेट में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना है, क्या क्या इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट को लेकर जाना है, ठीक है। तो वो सब सारा हम आगे जानेंगे। तो चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत। उससे पहले जो लोग भी चैनल पर फर्स्ट टाइम आए सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दीजिएगा ताकि रेलवे से रिलेटेड हर तरह का अपडेट आपको मिलते रहे। इसके साथ साथ आईटीआई के बेस पर जो भी परमानेंट भर्ती आता है, सरकारी भर्ती आता है और ऑल ओवर इंडिया से जो भी अप्रेंटिसशिप आता है, चाहे किसी भी डिपार्टमेंट किसी भी डिवीजन से रिलीज किया जाता है, सबसे पहले हम आपको अपडेट देने की पूरी से पूरी कोशिश करते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा, जरूर जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। छोटे मोटे अपडेट पीडीएफ वगैरह आपको वहाँ पर भी देखने को मिलते रहते हैं। तो चलिए सीधे हम इसका ऑफिशियल मेरिट लिस्ट पर लेके चलते हैं आपको। तो ये देखिए, ये जो आपका कॉल, जो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग मेरिट लिस्ट आया है, ये आपका Western Railway की तरफ से रिलीज़ किया गया है, ठीक है। वेस्टर्न रेलवे से, Western Railway की तरफ से रिलीज़ किया गया है। और अगर यूनिट का बात करें तो भावनगर पारा की तरफ से रिलीज़ किया गया है। आप सभी को पता है कि Western Railway की तरफ से 3612 पोस्ट पर अप्रेंटिसशिप का भर्ती का नोटिफिकेशन आया था। बहुत सारे कैंडिडेट ने फॉर्म फिल किया और बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो गया है और यहाँ पे फाइनल मेरिट लिस्ट भी आया है। पर बहुत सारे अभी ऐसे भी यूनिट है जहाँ पे अभी फाइनल नहीं हो पाया, अभी पहला ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग मेरिट लिस्ट पब्लिक हो रहा। तो वैसा ही में से एक आपका यूनिट है भावनगर पारा। तो देखिए 30/1/2023 के डेट में यहाँ पे नोटिफिकेशन निकाला है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए रिगार्डिंग। और सबसे इंपॉर्टेंट बात की देखेंगे कि कितना कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया गया है, सीट भरा कि नहीं भरा, क्या सेकंड मेरिट लिस्ट भी आएगा, बहुत सारे कैंडिडेट का डाउट रहता है, तो हम उस, वो हम आगे देखेंगे। सबसे पहले यहाँ पे सब्जेक्ट में क्या बताया गया वो देख लीजिए कि engagement of apprenticeship under the apprenticeship date 1961 Bhavnagar Ara Western Railway call letter for document verification. तो ये आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग यहाँ पे सभी को इन्फॉर्म किया जा रहा है। ये सारा जो आपको डॉक्यूमेंट है वो सभी लेके जाना है। एक बार आपको बता देते हैं क्या क्या है। Download print out of online application, जब आप फॉर्म भरे होंगे तो उसका ऑनलाइन प्रिंट आउट आपको लेके जाना है। उसके बाद अगर बात करें तो all the original document that is SSC marksheet, मतलब टेंथ का मार्कशीट, आईटीआई का मार्कशीट, ठीक है। और यहाँ पे सर्टिफिकेट भी आपको लेके जाना है, प्रोविजनल या फिर ओरिजिनल, दोनों में से कोई एक लेके जा सकते हैं, नहीं तो दोनों भी लेके जा सकते हैं। उसके बाद आपका स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट लेके जाना है या फिर बर्थ सर्टिफिकेट लेके जा सकते हो आप। नेक्स्ट बात करें तो वैलिड कार्ड सर्टिफिकेट लेके जाना है, ठीक है। अगर आप ओबीसी से हैं तो नॉन क्रीमी लेयर आपको बनवा कर लेके जाना है। और उसके बाद बात करें तो वैलिड इनकम सर्टिफिकेट, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से आते हैं तो आपको इनकम सर्टिफिकेट भी लेके जाना है। उसके बाद अगर बात करेंगे तो two set of attested photograph of each certificate document. अब अटेस्टेड फोटोग्राफ का मतलब होता है कि आप जितने भी डॉक्यूमेंट होंगे सारा का जेरॉक्स कॉपी कराकर और जो भी जेरॉक्स कॉपी होगा उसके नीचे आप खुद से साइन कर दोगे तो उसे सेल्फ अटेस्टेड कहा जाता है। और गेजेटेड और गजेटेड ऑफिसर का जो अटेस्टेड होता है उसका मतलब जहां से आपने टेंथ पास किया है, जहां से आपने ITI Pass किया है, वहां के प्रिंसिपल, वहां के प्रधानाचार्य से आपको साइन करवाना है, तो वो आपका गजेटेड ऑफिसर अटेस्टेड हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वैसा तो नहीं बोला है, यहाँ पे आपको क्या बोला है वो देख लीजिए कि two set of attested photograph, तो आप खुद से भी अटेस्टेड करवा सकते हैं। यहाँ पे ना ही सेल्फ बोला है ना ही गजेटेड ऑफिसर बोला है। उसके आगे देखिए चार पासपोर्ट साइज डिस्टेंस फोटोग्राफ्स आपको लेके जाना है। उसके बाद आपको फिट मेडिकल सर्टिफिकेट लेके जाना है, should be sign by the government, तो आपको मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट भी लेके जाना है जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल से आपका बना होना चाहिए, ठीक है। ये जो परफॉर्मा है वो इसका नोटिफिकेशन वाला पीडीएफ में मिल जाएगा, आप व्हाट्सएप पर मैसेज करिएगा, वहाँ पर आपको ये प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट आता है कि यहाँ पे देख लीजिए first list of document verification, कौन कौन से लोग शॉर्ट लिस्टेड है, टोटल कितने लोग शॉर्ट लिस्टेड है, सबसे पहले हम आपको वो दिखा देते हैं। तो देखिए यहाँ पे आप देख रहे हैं कि टोटल 146 कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड, कितना 146 कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड है। किस यूनिट से कितने हैं वो देख लीजिए, वेल्डर है, उसके बाद आपका यहाँ पे बात करेंगे पासा है, प्लम्बर है, प्लम्बर के बाद आपका मैकेनिक are and AC है। टोटल भर्ती भी दिखाएंगे कितना था, भावनगर पारा का फीटर है, फीटर के बाद आपका इलेक्ट्रॉनिक्स है, उसके बाद यहाँ पे इलेक्ट्रीशियन है, ड्राफ्ट्समैन है, उसके बाद आपका देखिए कारपेंटर है, पाइप फिटर है, ठीक है। तो पाइप फिटर से शुरू हो रहा है और आपका पेंटर, तो बहुत कम यहाँ पे कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया गया है, मात्र 146 कैंडिडेट को ही शॉर्ट लिस्टेड किया गया है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आपको यहाँ पे जाना कब है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग। तो यहाँ पे देखिए आपको सारा डिटेल यहाँ पे दिया गया है कि आपको कब जाना है, कहाँ जाना है। Serial number, father name, email ID, mobile number आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। जितने भी कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं 146 का 46 का आपको मोबाइल नंबर मिलेगा। और डेट ऑफ डीवी ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है आप सभी देख सकते हैं कि 9 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है। कितना? 9 फरवरी से आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्टार्ट हो रहा है। और हर ट्रेड का यहाँ पे एक मिनट देख लेता हूँ, हर ट्रेड का यहाँ पे सेम ही रखा गया है, पर कुछ ट्रेड को एक साथ बुलाया गया है, कुछ ट्रेड को डिफरेंट डिफरेंट डेट में बुलाया गया है। चार पांच ट्रेड को एक साथ यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है। देखिए पांचवा नंबर में इलेक्ट्रीशियन है, और इलेक्ट्रीशियन का जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि इलेक्ट्रीशियन को बुलाया गया है कितना तारीख को, 10 तारीख को इलेक्ट्रीशियन वालों को बुलाया गया है। 9 तारीख से आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्टार्ट है, इलेक्ट्रीशियन से 10 तारीख को बुलाया गया है। तो उसी तरह देख लीजिएगा कि आपका जो भी यहाँ पे ट्रेड है आपको यहाँ पे कितने तारीख को बुलाया जा रहा है। देखिए 10 तारीख है, 10 के बाद 10 के बाद देखिए 11 12 नहीं है, ठीक है। 10 के बाद फिर सीधा आपका 13 तारीख को जाना है। तो 13 तारीख को कौन सा डिपार्टमेंट का है, फीटर। फीटर वाले जितने भी है 13 तारीख को सभी जाएंगे। उसके बाद अगर यहाँ पे बात करते हैं तो 14 तारीख को देखिए, 14 तारीख को are and AC का बुलाया गया है, ठीक है। 14 तारीख आप सभी यहाँ देख सकते हैं, 14 तारीख को बुलाया गया है। और नेक्स्ट अगर यहाँ पे देखते हैं तो नेक्स्ट आप देखिए 15 तारीख को किसको किसको बुलाया गया है। तो 15 तारीख में पासा वाले जितने भी कैंडिडेट हैं सभी को 15 तारीख के डेट में जाना है अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। नेक्स्ट अगर यहाँ पे बात करते हैं तो 15 के बाद आप देख सकते हैं, तो लास्ट आपका पंद्रह तारीख तक है, नौ तारीख से आपका स्टार्ट होगा डीवी और पंद्रह तारीख तक चलेगा, ठीक है। इन दिनों जिसका भी है, जिस भी रिस्पेक्टिव डेट में आपको बुलाया गया है, आप जिस भी ट्रेड से बिलोंग करते हैं, आप देख लीजिएगा किस डेट में आपको जाना है, उसी डेट में आप जाइएगा। अगर बात करें कास्ट सर्टिफिकेट का, तो सेंट्रल सेंट्रल लेवल का आपको कास्ट सर्टिफिकेट लेके जाना है। S T S C O B C W S, जिस भी आप कैटेगरी में बिलोंग करते हैं, सेंट्रल लेवल का कास्ट सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है। मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट भी लेकर जाना है। बहुत सारे कैंडिडेट का होगा परफॉर्मा कहाँ से मिलेगा, तो परफॉर्मा चलिए इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे लेके जाते हैं, कितना वैकेंसी था वो भी दिखा देते हैं और सारा परफॉर्मा भी आपको दिखा देते हैं। देखिए जैसा कि आप सभी देख रहे हैं कि हम इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे आ गए हैं वेस्टर्न रेलवे के। अब स्क्रॉल करके जब आप यहाँ पे नीचे बढ़ोगे तो सारा डिटेल आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। देखिए फॉर्म जो है आपका अट्ठाईस पाँच, मतलब अब मई को ही आया था फॉर्म, पर अभी तक यहाँ पे भर्ती पूरा नहीं हो पाया है। चलिए यहाँ जो जो भी परफॉर्मा है और सबसे पहले जो वैकेंसी है, वैकेंसी का टेबल पे एक बार लेके चलते हैं और वैकेंसी यहाँ पे अच्छे से देख लीजिए कि फाइनली कितना वैकेंसी आपका रिलीज किया गया है। भावनगर पारा का है, जिसे शॉर्ट में आपका बीवीपी कहा जाता है। इसमें अगर टोटल वैकेंसी देखिएगा तो बीवीपी का टोटल वैकेंसी यहाँ पे देखिए दो सौ छह वैकेंसी है, ठीक है, दो सौ छह वैकेंसी है, पर शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट कितना हुआ, एक सौ छियालीस कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया गया है। अभी भी इसमें वैकेंसी खाली है तो सेकंड मेरिट लिस्ट भी आ सकता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि परफॉर्मा वगैरह क्या है, तो परफॉर्मा देख लीजिए यहाँ पे आपको यहाँ से परफॉर्मा भी मिल जाएगा। इसको आपको प्रिंट आउट करवा के और इसी में यही फॉर्मेट में आपको बनवा के लेके जाना है। देखिए S S T S C जितने भी हैं कास्ट सर्टिफिकेट इस फॉर्मेट में आपको बनवाना है, अभी आपके पास समय भी है, ठीक है। और उसके बाद अगर यहाँ पे बात करेंगे ओबीसी का सर्टिफिकेट फॉर्मेट देख लीजिए, ये आपका ओबीसी का सर्टिफिकेट फॉर्मेट है। उसके बाद अगर यहाँ पे बात करते हैं तो ये आपका परफॉर्मा डिक्लेरेशन फॉर्म है। देन उसके बाद देखेंगे तो ये आपका मेडिकल सर्टिफिकेट, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट है। इसी फॉर्मेट में आपको मेडिकल बनवा कर लेके जाना है, एनेक्सर ई, ठीक है। और नेक्स्ट यहाँ पे देख लेते हैं कि कौन कौन सा आपको सर्टिफिकेट और साथ में दिया गया है। तो ये आपका डिसेबिलिटी फॉर्म है, जो पीडब्ल्यूडी वाले कैटेगरी है वो इस फॉर्म में अपना बनवा कर लेके जाएगा। Medical fitness certificate, standard physical fitness, इसमें आपको कुछ नहीं करना है, ट्रेनिंग वेस्टर्न रेलवे का है। और अगर यहाँ पे बात करें तो आपका एड्रेस है जो ईडब्ल्यूएस के लिए है, तो सारा का परफॉर्मा आपको मिल जाएगा। तो यहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। Medical fitness certificate, caste certificate के रिगार्डिंग जो भी आपका प्रॉब्लम होगा सॉर्ट आउट हो गया होगा। जिसका भी सिलेक्शन होगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएगा। इसी तरह का अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑन कर दीजिएगा। मिलेंगे आपसे नई भर्ती नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।